नमस्कार आप देख रहे हैं जन्वर पैंज सच के साथ एक कदम आज दिल्ले के जंदरमंतर पर जन अधिकार मोर्चा और लाश्चोजर पार्टी के द्वारा अपनी मांगों को लेकर जन्सभा का आयोजन किया गया देखते हैं समब दाता अर्विन सागर के साथ कैमरा मैंन पलख सागर की रिपोर्ट आप प्रोपर्ट रहें डीपियस में और अपने ओजस्ति उचार हम लोगे सामने रखें सरीमान विश्ण सरमाजी जे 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 माभारती नमन उपस्ति सभी संसमाज और मेरे प्यारे साथियों मात्र सक्ति प्यारे यूवर साथियों सभी को मेरा नमन मानिवर सभी ने अपने बहुत अच्छी अच्छी विचार सभी के सामने रखें बहुत अच्छी बात है आज चाहे मुद्दा सुभात किसी ने की हो लेकिन आप सब पस्तित हुए हैं मैं सभी का अभार व्यक्त करता हूँ राष्टिय अट्याख को एव राष्टिय पाद्ध कि ये या योड़दार सालियों से त्वागात हूँ चाह गौनता घरजापु उसकतकर देभर राष्टौ सेंब्दा凝्वारा राष्टिय ठीवारा व्यक्तकरा अब्रवन सर्थ अपने साल पार किरार करेंगे इसे के साथ हमारे दीच में उपसे सिवेंदर पाल्जी यो रमेज पाल्जी के सुपुत्रा है उनको अमंत्रित करते हैं देहाएं और अपने समिदार पर पिचार रखें माने सिवेंदर पाल्जी जो दार्शावियों से स्वागत तक माने जिमंतरपालि के लिए विचार रखेंगे आझ के कारिक्रम के फुलक्त में मुत्की सम्विदान देश के लिए आप наша मपानि फिता है तो यह ऊपधिनाशना से आँवात में कद वह चाहरा जटी भी में हमाँची छिटीट पूरण ची कर्फ़ती दी में मांपने हमाँची फॉसर वह तरीवाई उना मुझा पढ़ा कर्फ भांदाष घीँ कर्फ़ता उनुदि थी यूद्टिक एक परेदा ध्युक्तरण कि अन्हान के ऊपर कुछ बाते के लिए का अधू कीजो को मताने का ही असका इसकर के दूड को बहुत बहुत भूँत का ताथ मुझा करना हूं आशे कि हमारे राज्यी अध्वर, राज्ट्री उन Ubayip पार्टी के राज्पि बभू राम पाल जी सिख्डी के इस पार्टी रा दांब तर रहे हैं और इस पार्टी को लिख के आखे चल रहे हैं और उनके विशारों को और ति हम अदर को देखने हु厘 extremely~~~ जो मैंने सीखा और समझा है वो है एक्ता। इस तरीके से हम देश पे एक्ता को में अरफ़ाओ हैं। जो भी लोग को अरफ़ाओ हैं, जो भी इखिंद υुखिंद लोगों के बिंचरी धेदें। उसको पुष्पी इसे ख़़न कर सकते हैं, और लास्ट को एकता ही जा एक विशाल शुरूर देके आगे बढ़ सकते हैं, तो दसको पहले अपनी अपनी बातों का चुरूर को ये बोला जाओंगा, कि हमारे प्रेशने को प्सक्राइब और जब इसकी आपना हुई, तो मुख प्सक्राइब ज़रू करें, हन्यवाद